आज मैं बना रही हूं एक न्यू डिश अक्सर क्या होता हैं बच्चों के लिए ब्रेड से रिलेटेड जो भी हम डिश बनाते हैं तो बच्चे उनके कॉर्नर्स को वेस्ट कर देते हैं तो आज हम वेस्ट नहीं करेंगे मैंने कल ब्रेड सेंविच बनाया था तो उनके कॉर्नर्स को वेस्ट नहीं करेंगे आज हम एक उसे न्यू दिश बनाएंगे तो चलिए देखते हैं कैसे बनाते हैं तो आज हम बना रहे हैं कैरेमल केस्टर्ड के तो आज ये देखते हैं कै पर दातों की जब करने हैं इसको काय। बड it बड़ते हैं और बड़ते हैं। जो करने हैं शोरह पुरा त्वां पुरा लाकर चीनी को फिर्टान है। जब चीनी को ऐसी पिगलाना है, पानी हम नहीं एड करेंगे इसमें, तो शुवर कुछ ऐसे हो गई है, पिर्फुल करमेल तो चेंग हो गया है, जैसको हम सिम कर देते हैं, अब हम इसको इसमें डाब देते हैं, अब इसको हम एक ऐसे बर्तन में डाल देंगे और इसको पूरे में ऐसे तला देंगे, अब इसको हम साइट कर देते हैं, अब लेंगे हम एक जार, इसके हंदर हम यह ब्रेड ढालें गया अब इसको गिरेंगे, अब इसको गिराने कर देते हैं, कुछ ऐसा हो गया है कि पेस्ट पाउडर्स पेस्ट जासर अब हम यहां पे लेंगे एक ग्लास दूद अब यहां पे हम में लेना है दो टेगल स्पून कस्टड पाउड़ अब इसमें डाले हम थोड़ा सा पान देगा इसको अब चिसाने से मिक्स कर देगा है यहां पे टालेंगे हम तीन चमबच चेली हम इसमें एक कप पानी एड़ करेंगे चिसे इसको मिक्स कर देंगे दूद हमारा गरम हो जाएगा उसके बाद हमने जो कस्टड बनाया था उसको हम इसके अंदर आड़ करेंगे दूद हमारा गरम हो चुका है उसके बाद हम इसमें आड़ करेंगे यह करेंगे थोड़ा थोड़ा करके डालेगा इसके प्रब्रब्स भी बन सकते हैं बागी का भी हम इसके अंदर रबा करके एड़ करेंगे अब इसमें हम यह ब्रेट क्रम्स जो हमने बनाया थे वह हम इसके अंदर दीरे-दीरे करके एड़ करेंगे एक खट्टे मट डालिएगा अगर यह आपको लगेगी गाड़ा हो रहा है तो आप इसके समा दूद भी एड़ कर सकते हैं बैटर हमारा बिलकुल तयार है अब हम गैस आफ कर दोते हैं यह बैटर हम अब इसके अंदर आपने अब हम इसको ऐसे चंबर से सेट कर लेंगे अब लेलेंगे हमें इस जाशर को कर गैस मेंने ओन कर दिया है अब इसके अंदर हम डालेंगे पानी अब हम इसके एक फाली पेपर देखे तरह करते हैं हमारा करन हो चुका है अब हम एक एक कटोरी इसके अंदर ऐसे रख देते हैं यह बर्तन हमने इसके अंदर रख दिया है और अब हमें इसको आदे घंटे तक स्टीम करना प्रेशर कोकर की यह सीटी हमें निकाल ली है और इसको यह रवर है यह भी हमें निकालना है और फिर इसको हम इससे मीडियम रखिएगा अब चलिए देखते हैं तीस मिनट हो चुके हैं देखते हैं गोलके के हमारा केक हमें इसको इसके अंड़ से निकाल दिया है और अब हम इसको थोड़ा ठंदा होने के बाद हम इसको दो घंटे के लिए हमें यह फ्रेज में रखना है ताकि यह फ्रेज में रखिए सेट हो जाए अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे यह कुछ इस तरह से हो गया है इसका प्लेट कितना अच्छा प्लेट इसका आए मैंने इसमें सिर्फ ब्रेट के कॉर्डनर्स यूज करे थे जो बीच में जो वाइट ब्रेट होती है मैंने वह इसमें यूज नहीं कर रही थी तो आप देख सकते हैं कितना सुन्दरी केक लग रहा है प्लीज जरूर ठ्रॉय करिएगा अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब थैंक यू